तो यहां पर रेप्लिकेशन फोग बना अब इसमें क्या होता कि हमारे जो रेप्लिकेशन के न्जाइम्स होते हैं वो होता है DNA Polymerase, Polymerase 1, DNA Polymerase 2, DNA Polymerase 3 यह तीन न्जाइम्स होते हैं ठीक है DNA DNA Polymerase यह जो रेप्लिकेशन प्रोसेस है हमारा तो अब जो फर्स्त है उसका function क्या होता है फर्स्त क्या function होता है हमारा कि वो रिमूब कर आर ने प्राइमर को रिमूब करें मतलब वो मैं आपको बात मुझा तो पहले यह स्टार्ट करते हम लोग में जो काम है वो है DNA Polymerase 3 का उससे DNA Polymerase 3 जो है वो आएगा और उसने हमारे लिए क्या बनाना है उसने हमारे लिए अब फंक बात यह है कि यह जो DNA Polymerase 3 है न यह सिरफ 5-2-3- ही बनाता है न्यू स्ट्रेंड को ठीक है अब जैसे यहां पर 3- है ठीक है अब जो न्यू स्ट्रेंड बनेगा वो बनेगा 5-2-3- की डिरेक्शन ने ठीक है लेकिन यहां पर तो फाइव डैश ही है तो यह बनेग जो स्ट्रेंड है यहां तक तो अभी बन रही है एक खुला ही नहीं है ठीक है तो सिरफ यही से स्टार्ट हो सकती है तो अगर यहां से स्टार्ट हो सकती है इतना बड़ा सपोस्पांच तो यहां पर भी है ठीक है ब्लैक वाला जो मैं बना रही हूं वह मारा पेरेंड डिय और यह DNA polymides 3 work करेगा इसलिए यह जो है पहले सपोज इतना बन था इस आपको समझाते हूं को पहले इतना था ठीक है और यह 5-2 3-2 फाइश है और यह 3-2 फाइश है ठीक है यह पहले इतना बन था तो अब जो 5-2 3-डेश बनेगा ठीक है यह बना ऐसे त्सक्राइब जो 5-2 फाइश है यहां पर त्सक्राइब है मैं बनेगाया ऍमसारी मेरी उल्ट रिख दिया यह पहले इप क्या है यहां पर एव पहले इंगा साई इसे कौ्छा ऑपभाडासे मैं प्रदागा पुल रच मेंतर में एड़ा । ठीक है अब यहां पे यह तो था ही इधर की तिरफ 5-2-3- लेकिन यह 5-2-3- यह बन गया अब इधर जो next 5-2-3- आएगा वो यहां पे आरेने प्राइमर दुबारा आएगा 5- और यहां पे 5-2-3- की डिरेक्शन में दुबारा बनाएगा लेकिन यहां पे जो दूसरा वाला ह लेकिन जो दूसरा वाला है यह जो है यह continue से रहेगा क्योंकि यह उसकी डिरेक्शन में ही खुल रहा है समझ मैं हां कि 5-2-3- जब हम बना रहे हैं यहां पे यह वाला तो फिर यहां पे यह खुली जा रहा है अपने आप तो यह अराम से बन रहा है तो यह वाला जो strand हो गय leading strand leading strand ठीक है और जो यह वाला strand जो यह उपर वाला है यह वाला इसमें क्या हो रहा है जैसे जैसे खुल रहा है वैसे अब जब यह चीज खुल जाएगी तो यहां से बनेगा 5-2-3- यह खुल जाएगी क्योंकि हम बनाना 5-3- direction में इसलिए यह चोटे-चोटे-चोटे- अब यह जो lagging strand बनता है यह जो बनता है यह कुछ pieces में बनता है यह जैसे हम pieces बोले ना यहां पर pieces में बन रहा हूं यहां पर regular एक दम से ऐसे जा रहा है तो यह जो pieces में बनता है इन pieces को हम बोलते है ओका साकी fragments ओका साकी fragments कुछ नहीं DNA के फ्रेग्मेंट है ठीक है यह हो गया हमारा ओका साकी फ्रेग्मेंट और यह जो है वो continuously बनता है अब क्या होगा जब यह खतम हो जाएगी replication ठीक है तो what will happen कि यह DNA polymerase 1 जो है न यह DNA polymerase 1 इसका function यह DNA polymerase 1 का function क्या है इसका function यह है कि यह जो है वो RNA polymerase 1 जो प्राइमर हमने डाले है यहां पर बार-बार यहां पर प्राइमर डाला एक दिखाते हम आपका जैसे यहां पर है तीक है यहां पर हमने यह प्राइमर लिया और इस डिरेक्शन में शुरू हो गई यहां पर worker %3 त्श धो अशिए फिर यह फिर यह ना पर प्राइमर आज आएगा तो इस तरीके से प्राइमर जो है यहां पर प्राइमर और और ते यह जो है यह जो मित ओक है और ब्लैक यह आरेने n aiFlow करने का ठीक है इनको गाप भी कॉन फिल करेगा DNA Polymerase 1 और फिर जो DNA Polymerase 2 है वो क्या करेगा वो प्रूफ रीडिंग करेगा कि सही बन रहा है या नहीं और वो रिपेर कर देगा और कोई चीज गलती उसको मिल गई तो 2 क्या है रिपेर और प्रूफ रीडिंग के बारे में ठीक है उसके बाद हमारा एक इतोपोसाइट ड्रग आता है वो जो हमने DNA Topo Isomeryx के आए उसको ब्लोक कर देता है अब अगर DNA Topo Isomeryx ब्लोक हो गया मतलब कि वो cutting और e-sealing नहीं हो रही मतलब कि इस सूपर कोईल बने हैं और सूपर कोईल बने ही है तो फिल आगे फ़र्दर इसलिए इडूएन ने टूपो आइसोमरेस के ऊपर अफ़ेक्ट करता है कौन इटूपासाइट इस वस रेप्लिकेशन प्रॉसेस्ट विच इस इन योगेरिवार्ण इसलिए प्रॉगेरिवार्ण विवगेरिवार्ण में रूजल चीजें है वो मैं आपको नेक्स वीडियो में बताते हूं तांक्यू